नमस्कार, आप देख रहे हैं News4nation और मैं हूं आपके साथ शिप्रा झा। बिहार विधानसभा चुनाव के लिए सभी पार्टियों ने तैयारी शुरू कर दी है। जितने भी चुनाव प्रचार के तरीके हैं उसको आकलन करने के साथ साथ सीट शेयरिंग पर भी अब बातचीत शुरू हो गई है। खासकर Congress बिहार के कई सारे सीटों पर नजर बनाए हुए है कि कौन-कौन सी ऐसी सीट है जहां पर Congress की जीत सुनिश्चित हो सकती है। इसको लेकर अब चर्चा की जा रही है, जिसकी, जिसकी वजह से आ, कल ही शक्ति सिंह गोहिल जो है वो patna आए थे और कई सारे टास्क उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं को दिए हैं। इस पूरी खबर पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी विवेकानंद हैं। इनसे जानेंगे अंदरूनी खबर, पीछे की खबर कि आखिर शक्ति सिंह गोहिल का बिहार आने का मकसद क्या था। विवेका जी, जो भी ऐसे तरीके हों, भले ही Congress या फिर विपक्षी पार्टी जो है कोरोना का बहाना लेकर कह रही है कि चुनाव टाल देना चाहिए, लेकिन साथ ही साथ तैयारी पूरी है।
देखिए, तमाम अब चूंकि चुनाव में काफ़ी कम समय बच गया है, अक्टूबर नवंबर महीने में चुनाव हो जाने हैं, 24 के बाद सरकार का, 24 नवंबर के बाद सरकार का गठन हो जाना है, तो ऐसी स्थिति में भले ही चुनाव आयोग के पास ये लोग पत्र भेज करके तमाम जो विपक्षी दल में कह रहे हैं कि कोरोना संकट में चुनाव नहीं होना चाहिए और चुनाव को अगले कुछ महीनों के लिए टाल देना चाहिए, लेकिन इंटरनल तमाम जो पार्टियां हैं, चाहे वो सत्ता पक्ष हो या फिर विपक्ष के जो तमाम दल हैं, वे तमाम दल चुनावी तैयारी में व्यस्त हैं। जो सबसे पुरानी पार्टी Congress है, बिहार Congress भी पूरी तरीके से चुनावी रण में कूदने के लिए तैयार है। राहुल गांधी ने अभी से तीन दिन पहले यानी छः अगस्त को बैठक की थी। बिहार के करीब एक हज़ार कांग्रेसी कार्यकर्ताओं और नेताओं के से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से वर्चुअल मीटिंग की थी और मीटिंग में तमाम जो नेता थे उन लोगों ने जो निचले प्रखंड लेवल के जो पार्टी के पदाधिकारी थे, कार्यकर्ता थे, उन तमाम लोगों को निर्देश दिया कि आप लोग अभी से तैयारी में जुट जाइए, अब चुनाव में काफ़ी कम समय बचा है, ऐसे में आप तमाम लोगों की बड़ी जिम्मेदारी है। छः अगस्त को मीटिंग होती है, वर्चुअल मीटिंग होती है और उसके बाद आठ अगस्त को शक्ति सिंह गोहिल जो बिहार Congress के प्रभारी हैं, वे patna पहुंचते हैं और patna पहुंचने के साथ ही वे पार्टी के वरिष्ठ नेता, विधानमंडल दल के नेता सदानंद सिंह के यहाँ पहुंचते हैं और उसके बाद जो वरिष्ठ नेता हैं पूर्व राज्यपाल निखिल कुमार के यहाँ पहुंचते हैं। दरअसल ये, दरअसल ये दो, ये दोनों नेता कहीं ना कहीं पार्टी नेतृत्व को लेकर के थोड़े नाराज चल रहे थे। जिस तरीके से पार्टी की गतिविधि है, जिस तरीके से राजद के आगे Congress ने सरेंडर किया हुआ है, तो इसको लेकर के थोड़े नाराज थे। तो सबसे पहले शक्ति सिंह गोहिल उन लोगों के यहाँ पहुँचते हैं, सदानंद सिंह के यहाँ पहुँचते हैं और उसके बाद निखिल कुमार के यहाँ पहुँचते हैं और दोनों नेताओं से बातचीत होती है। और इसके बाद कल सुबह शक्ति सिंह गोहिल ने कहा कि वे तमाम जो पार्टी के नेता हैं उन नेताओं को चुनाव के लिए तैयार कराने आए थे। चुनावी मोड में सब लोग अब आ जाएं, अब चुनाव में काफ़ी कम समय है और ये जो तमाम नेता हमारे वरिष्ठ नेता हैं उन उन वरिष्ठ नेताओं को जो जिला अलॉट किया गया है उन जिलों में जाएं, वहां से रिपोर्ट रिपोर्ट कलेक्ट करके लाएं और फिर उस रिपोर्ट को हम लोग उसकी समीक्षा करेंगे। कल भी दिन भर शक्ति सिंह गोहिल पार्टी के वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात करते रहे और उन उस मुलाकात में जो जो कोर ग्रुप है उस कोर ग्रुप की बैठक में शक्ति सिंह गोहिल ने कहा है कि जो पार्टी के जो पदाधिकारी हैं जो जिलों में जाएं उन जिलों में वो उस विधानसभा क्षेत्र का चयन करें, उस पर नज़र रखें जहां पर पिछले 2015 के विधानसभा चुनाव में जेडीयू जेडीयू की जीत हुई थी, उस सीट को चिन्हित करें जिस सीट पर राजद की कमज़ोर पकड़ है और Congress कहीं ना कहीं बेहतर स्थिति में है, वैसी सीटों का चयन करें, उस पर ध्यान फोकस करें और एक पूरी रिपोर्ट जो है वो कलेक्ट करें और उस रिपोर्ट को कलेक्ट करने के बाद फिर उसको हम लोग देखेंगे, उस पर समीक्षा करेंगे और जब महागठबंधन की बैठक होगी तो हम उस उन सीटों पर भी विचार करेंगे। वैसे तो हमारे पास पिछली दफ़ा 2015 के विधानसभा चुनाव में हमने 26-27 सीटें जीती थी, लेकिन कोशिश है, जैसा कि कल पार्टी के पदाधिकारियों के बीच शक्ति सिंह गोहिल की जो बातचीत हुई, जो जानकारी निकल करके आई है कि इस बार Congress की नज़र है कि हम अधिक से अधिक सीट बार्गेन कर सकें। बार्गेनिंग में पिछली दफ़ा जब जेडीयू, राजद और Congress तीनों मिलकर के चुनाव लड़े तो Congress के खाते में इकतालीस सीटें आई थी, जबकि बाकी राजद और नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू को 101, 101 सीटें मिली थी। तो इस बार Congress महत्वपूर्ण घटक है, राजद सबसे बड़ा दल है, उसके बाद Congress है। तो Congress की कोशिश है कि हम 41 से जो संख्या हमारी होनी चाहिए वो इकतालीस से अधिक सीटें हमें मिलनी चाहिए। तो इसी को लेकर के Congress ने, Congress के बिहार प्रभारी ने अपने नेताओं को यह टास्क दिया है कि आप लोग वैसे सीटों का चयन कीजिए जहां पर वर्तमान में जेडीयू के विधायक हैं, जहां पर राजद की कमजोर स्थिति है, जहां जहां लगे कि हाँ वहाँ हम बेहतर कर सकते हैं, बेहतर तरीके से हम चुनाव लड़ सकते हैं, वैसी सीटों का चयन कीजिए और उसकी पूरी रिपोर्ट जो है, ग्राउंड रिपोर्ट जो है वो कलेक्ट कीजिए और तमाम जो जिला के जो प्रभारी जो बनाए गए हैं वे जिलों में जाएं और जिलों में जाकर के पूरी जानकारी इकट्ठा करें और फिर उस जानकारी को हम तक साझा करें और फिर हम केंद्रीय नेतृत्व से उस पर चर्चा करेंगे। जब केंद्रीय नेतृत्व उस पर तैयार हो जाएगा तो फिर जब महागठबंधन की बैठक होगी जिसमें सीट शेयरिंग पर चर्चा होगी, उस सीट शेयरिंग चर्चा के दौरान हम इन उस मुद्दे को उठाएंगे और हम मांग करेंगे कि यह सीट यहाँ पर हम बेहतर कर सकते हैं, इस विधानसभा क्षेत्र में हम बेहतर कर सकते हैं, तो वह सीट जो है Congress को मिलनी चाहिए। तो यह पूरी तरीके से प्लानिंग है Congress की कि इस बार जो है इकतालीस नहीं बल्कि जो सीटें होनी चाहिए वो पचास से पार होनी चाहिए। पचास, चूँकि पिछली दफ़ा तीन बड़ी पार्टियां एक साथ मिलकर के लड़ रही थी, तो इस बार राजद के बाद सबसे बड़ी पार्टी Congress ही है, तो Congress की भरपूर कोशिश होगी कि हम इस बार इकतालीस से संख्या जो है उसको हम बढ़ा करके पचास के ऊपर तक ले जाएं। कई वरिष्ठ नेताओं ने तो यह भी कहा भी है कि Congress को इस बार जो है अधिक सीटों पर चुनाव की तैयारी करनी चाहिए, महागठबंधन में अपनी बात को मजबूती से रखनी चाहिए। सदानंद सिंह ने भी जब छह अगस्त को बैठक थी, वर्चुअल मीटिंग थी, तो सदानंद सिंह जो पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, उन्होंने वर्चुअल मीटिंग के दौरान ही राहुल गांधी से कहा था कि आप लोग जिस तरीके से राजद हर बार Congress को धोखा देने का काम करती है, हर बार सीट शेयरिंग अंतिम दौर में फाइनल होता है, वैसी स्थिति में Congress को नुकसान उठाना पड़ता है। सदानंद सिंह ने स्पष्ट कहा कि इस बार वो स्थिति नहीं होनी चाहिए, नेतृत्व को इस पर आगे आकर के समय रहते सीटों पर समझौता कर लेना चाहिए। तो राहुल गांधी ने उस पर बड़ा पॉजिटिव रिएक्शन दिया था और कहा था कि आप चिंता मत करिए, हमने अपने जो वरिष्ठ नेता हैं राष्ट्रीय महासचिव के सी वेणुगोपाल और बिहार प्रभारी शक्ति सिंह गोहिल और प्रदेश अध्यक्ष को हमने निर्देशित कर दिया है कि इस मुद्दे पर आप लोग बात करिए और समय रहते सब कुछ सलटा लीजिए। तो रा, राहुल गांधी के इस निर्देश के बाद शक्ति सिंह गोहिल patna पहुंचे और patna पहुंचने के बाद वे तमाम नेताओं से, Congress के नेताओं से बातचीत की और जो नेता जिला में नहीं जा रहे थे उनको कहा कि आप लोग जाइए जिला में, जिला से ग्राउंड रिपोर्ट कलेक्ट करके लाइए और उसके बाद फिर हम लोग विचार करेंगे और आगे का निर्णय लेंगे। तो कुल मिलाकर के अगर हम कहें, यह निष्कर्ष निकालें तो Congress जो है जेडीयू जहां से वर्तमान में जेडीयू के विधायक हैं, उन सीटों पर नज़र जो है वो गड़ाए हुई है और पूरी कोशिश है कि हम अधिक से अधिक सीट महागठबंधन में जब बैठक हो तो हम अधिक से अधिक सीट पर अपना दावा जो है वो पेश कर सकें।
बिल्कुल, तो महागठबंधन में अभी से ही सीट शेयरिंग पर जो है बातचीत होनी शुरू हो चुकी है और अभी से तैयारी जो है वो की जा रही है। खासकर जैसा कि हमारे सहयोगी ने बताया कि जो Congress है वो वैसे सीटों पर भी ध्यान दे रही है जिस पर पिछली दफ़ा जेडीयू ने चुनाव लड़ा था। वो इसलिए क्योंकि इस बार समीकरण बिल्कुल ही अलग है। इस बार जेडीयू एनडीए के पास साथ है और Congress जो है वो महागठबंधन में है। राजद के बाद Congress जो है सबसे बड़ी पार्टी है, तो ऐसे में ऑब्वियस सी बात है कि Congress ये चाहेगी कि ज़्यादा सीट जो है Congress को भी मिले, जिसकी तैयारी अभी से ही शुरू कर दी गई है। ज़्यादा अपडेट के लिए आप जुड़े रहिए News4nation के साथ। नमस्कार।